जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हो, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र एक बहुत ज़रूरी डॉक्यूमेंट है जिसकी आवश्यकता सभी को कभी ना कभी पड़ती है। और आप सब अपना आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र किसी साइबर कैफ़े पर बनवाते हो, जिसके लिए आप उसको काफ़ी पैसे भी देते हो और आपका प्रमाण पत्र टाइम पर भी बन नहीं पाता। ऐसा क्यों? फिर ऐसा क्यों है? आप खुद क्यों नहीं अपना प्रमाण पत्र बना लेते? इसी को देखते हुए मैंने इस वीडियो को बनाया है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना प्रमाण पत्र बनाने का यूजर आईडी, मतलब वो यूजर आईडी जिससे आप अपना आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र बना सकते हैं। इसी आईडी से साइबर कैफ़े वाला भी बनाता है। वो यूजर आईडी आप कैसे बना सकते हो? उस यूजर आईडी के बनने के बाद में आप अपना आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र पंद्रह रुपये में केवल पाँच दिन के अंदर बना सकते हो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से बता दूं, आप वीडियो को इसकी बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि अगर एक भी स्टेप आप छूट जाएंगे तो हो सकता है कि आपको यूजर आईडी बनाने में गलती हो जाए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल का कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। मैं अपने मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूं। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद में आपको सर्च बार में सर्च करना होगा ई डिस्ट्रिक्ट। क्या सर्च करना है? ई डिस्ट्रिक्ट। जैसे ही आप सर्च करेंगे उसका ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अगर इस अगर आप किसी दूसरे स्टेट में हैं तो आप सर्च करेंगे ई डिस्ट्रिक्ट यूपी। जैसे सर्च करेंगे जो पहला वेबसाइट आपको दिख रहा है, ये हिंदी में या इंग्लिश में किसी में लिखा हो सकता है, आप इस पर सिंपली क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक ऐसा नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो इसके नोटिफिकेशन को हटा देंगे आप, बगल में क्लोज का बटन है उस पर क्लिक करके हटा देंगे। इसके बाद में मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा सिटीजन लॉगिन ई साथी, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपसे आपका यूजर आईडी और पासवर्ड मांगेगा, जिससे आप अपना प्रमाण पत्र बना सकते हैं। बट आपके पास अभी यूजर आईडी और पासवर्ड नहीं है तो उसके बना सबसे पहले आपको उसको बनाना पड़ेगा। उसको बनाने के लिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए वहाँ पर एक ऑप्शन है नवीन उप, उपयोगकर्ता पंजीकरण, नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको एक अपना एक यूजर आईडी बनाना होगा। यूजर आईडी ध्यान रखिए कैसे रहेगा। यूजर आईडी में ऐसा होना चाहिए कि ये यूजर आईडी पहले से बनी ना हो, एक यूनिक यूजर आईडी होनी चाहिए। जैसे कि लिख दीजिए, जैसे मेरा नाम है श्याम सुंदर, तो मैं लिख दे रहा हूँ S S R A one two three, ऐसा लिख देता हूँ, तो हो सकता है किसी से मैच कर जाए।
तो मुझे एक यूनिक बनाना है कि मतलब ये यूज़र आईडी पहले से ना बनी हो, तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, पूरा कैपिटल यूज कर सकते हैं और कुछ नंबर, कुछ अक्षर होने चाहिए और कुछ नंबर होने चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं होने चाहिए। तो इसके बाद में भरने के बाद में आप इस पर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर लिखा लॉगिन आईडी की जांच करें। इसका मतलब ये है कि यह यूज़र आईडी पहले से बन चुकी है। जो मैंने अभी यूज़र आईडी डाला था, यहाँ पर लिखा है कि यह यूज़र आईडी पहले से बन चुकी है, आप कोई दूसरा यूज़र आईडी ट्राई कीजिए। इसके बाद मैं एक दूसरा यूज़र आईडी यहाँ पर डालता हूँ। इसका जो नीचा जो नीले बटन पे लिखा है उपलब्धता की जाँच करें, मतलब कि क्या ये यूज़र आईडी बन चुकी है पहले से या नहीं, इसकी आप जाँच करें। तो इस पर आपको यूज़र आईडी डालने के बाद में इस पर क्लिक कर देंगे। अगर नहीं बनी है तो लिख जाएगा वहाँ पर कि हाँ ये यूज़र आईडी नहीं बनी है, इसका मतलब कि आप वो यूज़र आईडी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं देखिए मैं कुछ यूनिक डालता हूँ, क्योंकि अगर आप सेम डालेंगे, जैसे आप अपना केवल नाम डालते हैं तो हो सकता है कि आपके नेम से बहुत सारे बंदे होंगे तो वो बना चुके होंगे, तो आप कुछ यूनिक डालिए, शॉर्टकट रखिए, जैसे कि यस, जैसे मेरा नाम है श्याम सुंदर तो यस यस लिख देता हूँ, ऐसा लिख दिए आपकी कि आप किसी से मैच मैच ना करें, सॉरी मैच ना करें। चलिए मैं यहाँ पर यहाँ डाल लेता हूँ। इसके अंदर क्लिक करता हूँ, उपलब्धता की जांच करें, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा, देखिए यहाँ पर लिखा है कि यह लॉगिन आईडी प्रयोग हेतु उपलब्ध है, मतलब कि यह यूज़र आईडी पहले से नहीं बनी है, आप यह यूज़र आईडी बना सकते हो। तो ये मैं यूज़र आईडी बना लिया। इसके बाद में यहाँ लिखा है आवेदक का नाम, यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है। इसके बाद में नीचे यहाँ पर अपना नाम डालेंगे, नीचे अपनी जन्म तिथि को इंटर करेंगे, जन्म तिथि डाल देंगे। इसके बाद में यहाँ पर लिंग, मतलब कि आपका कौन सा जेंडर क्या है, मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर, जो भी हो मेल फीमेल हो, उस पर आपको यहाँ पर इंटर कर देना हो देना। चलिए मैं पे इसको मैं चूज कर लेता हूँ। इसके बाद में यहाँ लिखा अस्थायी पता, तो अस्थायी पता कैसे लिखेंगे, पहले लिखेंगे इंग्लिश में लिखेंगे विलेज, फिर अपने गांव का नाम, पोस्ट गांव का नाम, तहसील गांव का नाम, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट का नाम। इसके बाद में यूपी लगा के पिन कोड लिख देंगे। लिखने के बाद में फिर यहाँ पर एक मिलेगा मोबाइल नंबर, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। ऊपर जो था जिला का मैं भूल गया, उस जिले पे आप चूज करके अपना जिला भी चूज कर लेंगे। इसके बाद में यहाँ पर ईमेल आईडी, इस कैप्चा को इस बॉक्स में फिल करेंगे। मतलब जो जो यहाँ चीज़ें आपको दिख रही है उसको सबको फिल कर देना है, ज़्यादा कुछ आपको फिल नहीं करना है। नाम फिल करना है, मोबाइल नंबर फिल करना है, ईमेल आईडी, अपना जिला चूज करना है और एड्रेस डाल के चलिए मैं सब कुछ फिल कर लेता हूँ। देखिए मैंने लिख दिया ना सब कुछ, अपना अस्थायी पता, मतलब सब कुछ। इसका पिन कोड भी डालना होगा आपको, आपका अपना पिन कोड भी यहाँ पर डाल देना होगा। तो चलिए मैं सब कुछ यहाँ से डालने के बाद में आपको मैं नीचे आता हूँ, यहाँ से जिला चूज कर लो। चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको। जैसे किलोगे ना जिला पे, तो आपका जिला का बहुत सारे जिले आएंगे, आपके स्टेट में जो भी जिला होगा, यूपी के स्टेट में जो भी जिले होंगे सारे आ जाएंगे। यहाँ से आप अपना जिला चूज कर लोगे। तो मेरा जिला जो भी है तो मैं डाल दूंगा। चलिए मैं यहाँ डाल दिया, अपना जिला एक डाल दिया, सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए मैंने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद में ये जो बॉक्स दिख रहा है, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालने के बाद में इस बॉक्स में कैप्चा मैं फिल करूँगा। नीचे वाले बॉक्स में कैप्चा होगा। इसके बाद इस पर क्लिक करने के बाद में देखिए आपको नीले में एक अच्छा दिख रहा है, सुरक्षित करे, सुरक्षित करे, इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। किस पे क्लिक करना है? सुरक्षित करे, इस पर क्लिक कर देना। चलिए मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद नीचे मैं दिखाता हूँ, देखिए ये आपके अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेज दिया गया होगा। क्या भेज दिया होगा आपके मोबाइल नंबर पे? जैसे आप सुरक्षित करें पे क्लिक करेंगे ना, ऑलरेडी वो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेज देगा। इसके बाद में यहाँ नीचे का ऑप्शन दिख रहा है लॉगिन, क्या दिख रहा है? लॉगिन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब ओटीपी पहुँच चुकी है, उसके लिए प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर कुछ लिखता नहीं है बट पहुँच जाता है ओटीपी। लॉगिन पे क्लिक करेंगे, फिर ये सब कुछ यहाँ से क्लोज करेंगे इसको, ये जो आइकन दिख रहा है महात्मा, अरे महात्मा कह रहा हूँ, नरेंद्र मोदी का, इसको हटा देंगे आप। हटाने के बाद में फिर से क्लिक करेंगे सिटीजन लॉगिन ई साथी पे, उस पर आपको क्लिक कर देना होगा। इसके बाद क्लिक करने के बाद में इस, अब इसके बाद में इस बॉक्स में अपना user आईडी फिल करेंगे। चलिए मैं अपना जो अभी user id आपने बनाया है सेम user id को कहीं पर लिख लेना है, भूलना बिल्कुल नहीं है, इसकी आवश्यकता आपको बार बार पड़ने वाली है। यहाँ मैं user id डालूंगा, यहाँ पर वो ओटीपी जो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आई है उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डालना है। पहली बार ओटीपी डालना है यहाँ पर, तो आप यहाँ पर ओटीपी डालेंगे। नीचे दिया है सुरक्षा कोड, सुरक्षा कोड का मतलब ये है जो यहाँ पर नीचे दिख रहा है, इस सुरक्षा कोड को यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। चलिए मैं इस सुरक्षा कोड इंटर कर लेता हूँ। इंटर करने के बाद में आपको नीचे एक ऑप्शन दिखेगा सबमिट, क्या लिख रहा है? सबमिट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अभी रुकिएगा बस, सबमिट पे क्लिक करने के बाद में रुकिए दो मिनट, अभी हो जाएगा। देखिए मैंने user id भी डाल दिया है, ओटीपी भी फिल कर दिया है, कैप्चा भी फिल कर दिया है। इसके बाद में मैं क्या करता हूँ, डाल दिया। डालने के बाद में देखिए यहाँ पर सबसे ऊपर लिखा आपका user id, नीचे लिखा ओटीपी। अब नया ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी नहीं आएगी, जो ओटीपी पहले आई थी वही ओटीपी है, उसी ओटीपी को यहाँ पर डाल देना, दोबारा डालना है उसी ओटीपी को। तो यहाँ पर आप ओटीपी डाल देंगे और यहाँ पर आप एक नया पासवर्ड चूज करेंगे जिससे आपकी आवश्यकता पड़ेगी बार बार खोलने के लिए। तो आपका पासवर्ड कैसा होना चाहिए, पहला अक्षर कैपिटल, कुछ अक्षर स्मॉल होने चाहिए, कुछ स्पेशल करेक्टर मतलब हैच या ऐसा एट द रेट, फिर कुछ नंबर होने चाहिए, ऐसा आप पासवर्ड बना लेंगे। चलिए मैं बना लिया। बनाने के बाद में जो नीचे आपको दिख रहा है पासवर्ड बदले, पासवर्ड बदले, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद में देखिए अब नीचे लिखा है पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली, यानी कि अब आपका पासवर्ड चेंज हो चुका है। अब वो जो ओटीपी आई थी उसकी अब कोई आवश्यकता नहीं है, अब आप पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं, अपने user id और पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं। चलिए मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद मैं दोबारा सब कुछ हटाऊँगा इसको और दोबारा सिटीजन लॉगिन ई साथी पे जाऊँगा। किस पे जाऊँगा? ऊपर जो है ना सिटीजन लॉगिन ई साथी, दोबारा उस पर मैं क्लिक करूँगा।
क्लिक करने के बाद में जो मैंने यूजर आईडी अभी बनाई थी उस यूजर आईडी को ऊपर वाले बॉक्स में क्लिक लिखेंगे और नीचे जो अभी पासवर्ड मैंने बनाया है, ओटीपी नहीं, जो पासवर्ड मैंने बनाया है उसको पासवर्ड यहाँ डालेंगे और सब कुछ कैप्चर डाल के प्रोसीड कर देंगे, सबमिट कर देंगे। जैसे कि सबमिट करेंगे आपका ये आपका यूजर आईडी बन चुका है। अब आपका यूजर आईडी बन चुका है, देखिए ये सब यूजर आईडी बन चुका है। अब यहाँ से आप अपना आय जात निवास प्रमाण पत्र अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अब आप अपना आय जात निवास प्रमाण पत्र कैसे बनाएंगे तो उसके लिए आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आय जात निवास प्रमाण पत्र बनाने के लिए लिंक दे दिया है वीडियो का, उस वीडियो पे क्लिक कीजिए, उस वीडियो को देखिए और आप आसानी से अपना आय जात निवास प्रमाण पत्र बना सकते हैं। यहाँ से खतौनी, यहाँ से बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हो। मैंने वीडियो के नीचे बहुत सारे लिंक दे दिए हैं, यानी ऐसा लिंक जिससे कि आप इस आईडी से क्या-क्या चीज़ें बना सकते हो, वो सब का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप सिंपली उसको बना सकते हैं। पर ध्यान रहे, आप ये यूजर आईडी को हमेशा याद रखना है और एक चीज़ और ध्यान रखना है कि इस यूजर आईडी से आप अपने ज़िले का किसी का भी, अपने ज़िले का किसी का भी अपना आय जात निवास प्रमाण पत्र बना सकते हो। चलिए मैं एक चीज़ और आपको बता देता हूँ। काफ़ी बंदों को ये प्रॉब्लम होता है कि भाई मैंने आय प्रमाण पत्र बना लिया, जाति प्रमाण पत्र बना लिया और निवास प्रमाण पत्र भी बना लिया, बट इस प्रमाण पत्र पे मोहर किसका लगेगा? भाई यह डिजिटली साइन है, इस पे किसी की भी मोहर लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस प्रमाण पत्र को आप कहीं भी लगाइए, गवर्नमेंट में लगाइए, प्राइवेट में लगाइए, हर जगह यह प्रमाण पत्र मान्य है, किसी चीज़ की मोहर लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर वीडियो पसंद आया हो सबसे पहले तो लाइक कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपकी तरह और भी कोई सीख ले इससे तो आप उसको शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए, ताकि जैसे ही मैं कोई अच्छे वीडियो, मतलब आपके लिए कोई अच्छे वीडियो अगर पोस्ट करूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए।